सब्सक्राइब कीजिए Education Planet यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट education और टेक वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए।
प्रिय विद्यार्थियों, आपका स्वागत है Education Planet Nohar चैनल पर। और आज हम कक्षा छः विज्ञान विषय में चैप्टर नंबर बारह, vidyut tatha paripath, इस पाठ का हम अध्ययन करेंगे। तो हम इसकी शुरुआत करते हैं इसकी हेडिंग से। और सबसे पहले हम जानते हैं कि विद्युत क्या है। विद्युत, इसको अंग्रेजी में कहते हैं electricity, E L E C T R I C I T Y, electricity. अब विद्युत है क्या? विद्युत को हम न तो छू सकते हैं, न इसको देख सकते हैं, केवल इसके प्रभाव के माध्यम से इसको महसूस किया जा सकता है। ये बात आपके समझ में आ गई। विद्युत को हम छू नहीं सकते, उसको देख नहीं सकते, केवल इसके प्रभाव के माध्यम से महसूस कर सकते हैं। अब विद्युत विज्ञान की भाषा में एक इलेक्ट्रॉन होता है जो कि एक अपने पास में एक स्थान से दूसरे स्थान पर वो प्रवाह करता है। लेकिन अभी हम केवल इसको इतना ही ध्यान रखेंगे कि विद्युत को हम छू नहीं सकते, देख नहीं सकते, इसके प्रभाव के माध्यम से उसको महसूस कर सकते हैं। यदि आप इसको विद्युत के किसी तार को छूते हैं तो वह बहुत ही खतरनाक होता है और उसका हमें झटका लगता है और वो झटका हमारे जीवन के लिए भी खतरनाक हो सकता है। इसलिए विद्युत के किसी भी खुले हुए तार को हमें छूना नहीं चाहिए। अब दूसरा शब्द है इसमें परिपथ। परिपथ का मतलब होता है वृत्ताकार वस्तु के किनारे बना हुआ पथ। पथ यानी रास्ता, पथ कहेंगे रास्ते को। और इसका शाब्दिक अर्थ होगा कि कोई एक रास्ता, कोई एक सर्किट। और तार के विषय में जब हम सेल की बात करेंगे, उसके सेल के जो टर्मिनल है उनकी बात करेंगे, तो उस समय एक टर्मिनल से दूसरे टर्मिनल तक हम धारा का प्रवाह करें, विद्युत का प्रवाह करेंगे। जब वह प्रवाह पूरा हो जाएगा तो उसे कहेंगे परिपथ पूरा हो गया, यानी धारा के प्रवाह का रास्ता। तो चलिए पाठ को हम आगे बढ़ाते हैं।
हम विद्युत का उपयोग अपने बहुत से कार्यों को आसान बनाने के लिए करते हैं, जैसे कि हम विद्युत का उपयोग कुएँ से पंप द्वारा जल बाहर निकालने अथवा ज़मीन की सतह से जल की छत पर रखी हुई टंकी में पहुंचाने के लिए करते हैं। इसके अलावा और भी बहुत से प्रयोग हैं। और आप जब इस प्रकार की सूची बनाएंगे तो प्रकाश के लिए विद्युत का उपयोग उसमें शामिल हो जाएगा। आज विद्युत के कितनी, कितना महत्व है उसका कि जैसे ही शाम को अंधेरा होता है, सूर्य अस्त होने के बाद में, और उसके बाद में जितनी भी पूरी रोशनी होती है वो सब विद्युत के कारण से ही रोशनी संभव हो पाती है। आजकल क्रिकेट के मैच होते हैं रात्रि को, और वो मैच में इतनी तेज़ रोशनी होती है कि हमें दिन जैसा ही आभास होता है कि जैसे दिन ही है। तो आप जब इस प्रकार की सूची बनाएंगे विद्युत के काम की, तो फिर विद्युत का प्रकाश हमारे घरों में, सड़कों, दफ्तरों, फैक्ट्रियों को प्रकाशित करती है। रात में लगातार काम करने में हमारी ये सहायता करती है। विद्युत हमें बिजली घर से प्राप्त होती है, फिर भी विद्युत की आपूर्ति ठप हो सकती है, यानी बंद हो सकती है, या कई स्थानों पर अनुपलब्ध हो सकती है। ऐसी स्थिति में प्रकाश के लिए हम टार्च का उपयोग करते हैं। अब टार्च में एक बल्ब होता है, जब इसका स्विच दबाते हैं तो वह प्रकाश देने लगता है। अब आपके मन में ये बात आएगी कि जो घरों में हमें बिजली मिलती है वो तो हमें बिजली घर से मिलती है, कि बाहर जो बिजली का खंभा होता है, पोल होता है, वहाँ से हमें बिजली मिलती है। लेकिन ये जो टार्च है, इस टार्च में हमें बिजली कहाँ से मिलती है? तो टार्च में हमें बिजली मिलती है वो विद्युत सेल से मिलती है। विद्युत सेल, विद्युत सेल एक छोटा उपकरण होता है जो विद्युत के स्रोत के रूप में काम करता है और यह हमारे काम आता है अलार्म में, और अलार्म के अलावा यह घड़ी में काम आता है, फिर कलाई घड़ी, रेडियो, कैमरा और भी कई ऐसे उपकरण हैं छोटे-छोटे, टीवी का आपका रिमोट है उसमें काम में आता है। तो क्या आपने कभी विद्युत सेल को ध्यान से देखा कि ये सेल कैसा होता है? आप यदि विद्युत सेल को ध्यान से देखेंगे तो एक ओर तो इसके होती है धातु की टोपी और दूसरी ओर धातु की एक डिस्क होती है, नीचे पैंदा होता है।
और विद्युत सेल के ऊपर एक चिन्ह बना होता है धन का, प्लस का, और एक चिन्ह नीचे बना होता है ऋण का। तो विद्युत सेल में धातु की टोपी वाला सिरा होता है, ये धनात्मक सिरा होता है यानी प्लस वाला, और जो धातु की डिस्क वाला सिरा होता है वो होता है ऋणात्मक सिरा। अब देखिए एक सुंदर सा सेल हमारे सामने है, इस सेल को हम देखते हैं। ये सेल आपको दिखाई दे रहा है, देखिए। तो ये जो इसका ऊपर वाला सिरा है ये है टोपी वाला सिरा, ये होता है धनात्मक सिरा, और नीचे जो ये इसका पैंदा होता है ये होता है ऋणात्मक सिरा। अब यहाँ पे धन लिखा हुआ है, यहाँ पे माइनस लिखा हुआ है, प्लस और माइनस। तो ये सेल आपने देखे हैं, जो गैस का गीजर होता है उसमें भी सेल का उपयोग होता है, रेडियो में होता था, आजकल रेडियो बहुत कम हो गए हैं। तो आजकल गीज़र में सेल लगता है और जो रिमोट होते हैं उसमें सेल लगता है। फिर कुछ जो सेल वाली घड़ियाँ होती है, इलेक्ट्रॉनिक घड़ियाँ, उस सब में सेल लगता है। जो दीवार पे घड़ियाँ लगी होती है उन सब में भी सेल को डाला जाता है। तो ये धनात्मक और ऋणात्मक सिरा सेल का होता है। सभी विद्युत सेलों में दो सिरे होते हैं, एक धनात्मक टर्मिनल और दूसरा ऋणात्मक होता है। और विद्युत सेल में संचित रासायनिक पदार्थों से सेल विद्युत उत्पन्न करता है। अब आपके मन में ये बात है कि इस विद्युत सेल में ये बिजली कहाँ से आती है, तो विद्युत सेल में रासायनिक पदार्थ उसमें डाले हुए होते हैं, उन पदार्थों से सेल विद्युत उत्पन्न करता है। जब विद्युत सेल में संचित रासायनिक पदार्थ इस्तेमाल कर लिए जाते हैं तब विद्युत सेल विद्युत पैदा करना बंद कर देता है और तब हमें सेल बदलना पड़ता है, या हम कहते हैं कि सेल खराब हो गया है। अब देखिए एक आपके लिए विशेष यहाँ पे जानकारी है। आपने इस प्रकार का चिन्ह बहुत जगह देखा होगा। देखिए इस प्रकार का चिन्ह, ये खोपड़ी है और ये नीचे हड्डियां बनाई हुई है, ये हड्डियों के दो चित्र दिए हुए हैं। ये आपने चिन्ह कहाँ कहाँ देखे हैं? ये आपने बिजली के खंभों पर या कोई बिजली घर है उसके आसपास आप ऐसा चिन्ह देखते हैं। अब आपके मन में आता है कि इस चिन्ह का ऐसा, ये चिन्ह ऐसा ही क्यों बनाया चेतावनी देने के लिए कि बिजली खतरनाक होती है, यह बताने के लिए ऐसा चिन्ह ही क्यों बनाया था।
मेरे हिसाब से ये चिन्ह ऐसा बनाया गया था कि बिजली इतनी खतरनाक है कि यदि आप बिजली से असावधानी पूर्वक बिजली के संपर्क में आओगे तो आपको करंट लगेगा और करंट लगने के बाद में आपकी स्थिति इस प्रकार की हो जाएगी कि आपका केवल हड्डियाँ हड्डियाँ ही बचेगी। इतनी खतरनाक बिजली होती है। इसलिए विद्युत का उपयोग सावधानी पूर्वक करना चाहिए। बिजली हमारी मित्र भी है, जब इसका अच्छी प्रकार से उपयोग करेंगे तो वह हमारी मित्र है, लेकिन यदि हमने लापरवाही से इसको उपयोग किया तो बिजली हमारी जान की दुश्मन बन सकती है। अब आपने ये इस प्रकार की जो चेतावनी है वो आपने विद्युत खंभों, विद्युत उपकेंद्रों और अन्य स्थानों पर इस प्रकार का आपने चिन्ह देखा है। यह दर्शाता है कि विद्युत का उपयोग उचित रूप से न किया जाए तो यह अत्यंत खतरनाक हो सकती है। यदि विद्युत और विद्युत युक्तियों यानी बिजली के उपकरणों को असावधानी पूर्वक बरता जाए, उसको काम में लिया जाए, तो यह गंभीर चोट अथवा मृत्यु तक का कारण बन सकती है। अतएव आपको कभी भी विद्युत के तारों तथा सॉकेट आदि से प्रयोग करने का प्रयत्न नहीं करना चाहिए। यह भी याद रखिए कि सुबाह्य जनित्र यानी जो पोर्टेबल जनरेटर होता है उसके द्वारा उत्पन्न विद्युत भी इतनी ही खतरनाक होती है और विद्युत संबंधित सभी क्रियाकलापों के लिए केवल साधारण बैटरी का ही उपयोग आपको करना चाहिए। अब हम पाठ को आगे बढ़ाते हैं। देखिए, अभी हमने बात की थी टॉर्च की और टॉर्च के हमने बल्ब की बात की थी। जो टॉर्च में बल्ब जलता है जिससे हमें रोशनी मिलती है वो कैसा होता है, उसमें क्या होता है। तो हम टॉर्च के एक बल्ब की बनावट देखते हैं। देखिए, ये हमें टॉर्च का बल्ब दिखाई दे रहा है। अब थोड़ा सा इसको नीचे करना पड़ेगा। ये यहाँ टर्मिनल लिखा हुआ है, यहाँ इसको कर लेते हैं। देखिए, अब जो टॉर्च का बल्ब होता है उसकी बनावट की हम बात कर रहे हैं। टॉर्च के दो टर्मिनल होते हैं। अब एक तो टर्मिनल इसका है ये, ये पूरा जो धातु है सारी, ये पूरी धातु इसका एक टर्मिनल है, इसका ये पॉइंट भी आप मान सकते हो। और एक इसके नीचे होता है यहाँ पर, और इसमें होता क्या है, ये इसमें दो तार हैं और यहाँ पर एक ये बारीक फिलामेंट लगा रहता है यहाँ पर, ये होता है तंतु या इसको अंग्रेजी में फिलामेंट कहते हैं। अब स्थिति क्या होती है, ये जो तार है ऊपर से ये यहाँ से जुड़ के यहाँ जुड़ा होता है और ये दूसरा जो तार है यहाँ जाके ये इसके नीचे इस टॉपिक से जुड़ा होता है।
अब जब हम इसमें विद्युत धारा प्रवाहित करते हैं तो एक सिरा धनात्मक पे लगाएंगे, एक ऋणात्मक पर लगाएंगे, तो फिर ये विद्युत का एक परिपथ पूरा हो जाता है। और जब परिपथ पूरा होता है तो फिर ये जो यहाँ पे तंतु लगा रहता है, फिलामेंट लगा रहता है धातु का, वह फिलामेंट गर्म होकर चमकने लग जाता है और जब वह चमकता है तो फिर हमें प्रकाश मिलता है। अब ये टॉर्च का जो बल्ब होता है उसकी बनावट आपको समझ में आ गई होगी। अब विद्युत सेल का जब अंदर का रासायनिक पदार्थ समाप्त हो जाता है, हमने जो पहले बात की थी कि जब विद्युत सेल का रासायनिक पदार्थ समाप्त हो जाता है या जब उसको इस्तेमाल कर लिया जाता है, तब विद्युत सेल विद्युत उत्पादन बंद कर देता है और तब उस विद्युत सेल को एक नए विद्युत सेल से बदलना पड़ता है, यानी उसके स्थान पर दूसरा सेल लगाना पड़ता है। और टॉर्च के बल्ब में कांच का एक बाहरी आवरण धातु की सतह पर चिपका होता है और बल्ब के कांच के आवरण के अंदर क्या है ये आपने इसमें देख लिया। ये धातु का है और उसके बाहर ये कांच का एक गोल गोल आवरण उसके ऊपर चिपका हुआ होता है। अब एक प्रयोग कर सकते हैं हम, एक टॉर्च लेंगे और उसके बल्ब के भीतर देखेंगे कि उसमें क्या है। अभी हमने बात की थी, अब उस बल्ब को हम टॉर्च से बाहर भी निकाल सकते हैं। देखेंगे कांच के बल्ब के मध्य पतला तार होता है, इसकी हमने अभी बात की है। ये कांच के बल्ब के मध्य एक पतला तार होता है जिसको हम फिलामेंट कहते हैं, उसकी हमने पूरी अभी चर्चा कर ली है। और ये मोटे तार तंतु को आधार प्रदान करते हैं और इन मोटे तारों में से एक मोटा तार बल्ब की सतह पर धातु के ढांचे से जुड़ा होता है और दूसरा मोटा तार आधार के अंदर पर धातु की नोक से जुड़ा होता है। और बल्ब के आधार पर धातु का ढांचा तथा धातु की नोक, ये बल्ब के दो टर्मिनल है। फिर एक बार पीछे चलते हैं, देखिए अब इसके बल्ब के दो टर्मिनल कौन से हैं, एक तो ये टर्मिनल है और एक ये टर्मिनल है। और ये टर्मिनल यहाँ भी हो सकता है और ये इससे जुड़ा, तो ये पूरा ये जो धातु का खोल है इसका, ये पूरा का पूरा एक टर्मिनल है और दूसरा टर्मिनल ये नीचे वाला है। और दोनों इस प्रकार से, एक तो इस तार से जुड़ा होता है, एक इस तार से जुड़ा होता है। तो ये जो टर्मिनल है, ये दोनों टर्मिनल इस प्रकार लगाए जाते हैं कि ये दोनों एक दूसरे को न छुएं। घरों में उपयोग होने वाले विद्युत बल्बों की भी ऐसी ही संरचना होती है। इस प्रकार विद्युत सेल तथा ये विद्युत बल्ब दोनों में ही दो दो टर्मिनल होते हैं और इनमें ये टर्मिनल दो ही क्यों होते हैं? क्यों? क्योंकि सेल के भी दो ध्रुव होते हैं, प्लस और माइनस, धनात्मक और ऋणात्मक, और उन दोनों जो टर्मिनल है उनसे हम जो बल्ब के दो टर्मिनल हैं उनको जोड़ना होता है और जब विद्युत की धारा का परिपथ पूरा होता है तब विद्युत का जो बल्ब है वो प्रकाशित होता है। अब विद्युत सेल के दो टर्मिनलों से जुड़े तारों को स्विच और बल्ब जैसी युक्ति को बीच में जोड़े बिना आपस में कदापि नहीं मिलाएं। यदि आप ऐसा करेंगे तो विद्युत सेल के रासायनिक पदार्थ बड़ी तेजी से खर्च हो जाएंगे और सेल कार्य करना बंद कर देगा। अब इसका मतलब ये यह कह रहे हैं कि ये जो सेल के दो टर्मिनल है, ये प्लस और ये माइनस, इन दोनों के जो ये हमने तार इसमें से जोड़ रखे हैं, ये एक रेड तार को जोड़ा हुआ, ये ब्लैक को जोड़ा हुआ है, इन दोनों को आपस में छूना नहीं चाहिए। अगर इनको आपस में आप टच करते हैं तो फिर इस सेल का जो रासायनिक पदार्थ है वो बड़ी तेज़ी के साथ खर्च होता है और हमारा सेल बहुत जल्दी ख़राब हो जाएगा। अब ये कब टच होने चाहिए? जब इसके बीच में या तो बल्ब लगा हुआ है या कोई अन्य उपकरण लगा हुआ है, तभी इसको आपस में टच करना चाहिए। अब एक आप प्रयोग करेंगे, विभिन्न रंगों के प्लास्टिक का आवरण चढ़े विद्युत तार के चार टुकड़े लेंगे और प्रत्येक तार के टुकड़े के दोनों सिरों से प्लास्टिक आवरण को हटा देंगे और इस प्रकार दोनों सिरों पर धातु का तार अनावरित हो जाएगा। तो तारों के अनावरित, यानी अनावरित का मतलब है जिसके ऊपर प्लास्टिक का कवर नहीं चढ़ा हो, उसको विद्युत सेल से और दूसरे दो को बल्ब से निम्न चित्र के अनुसार से जोड़ देंगे, 12.3 और 12.4। देखिए, एक तो हमने इस प्रकार से जोड़ लिया, एक सेल लिया, एक तार तो सेल के धनात्मक सिरे से जोड़ दिया, एक ऋणात्मक सिरे। इसके लिए हम ये रबर बैंड को काम में ले सकते हैं, आप धागा भी काम में ले सकते हैं और इस प्रकार से हमने इसको तैयार कर लिया है। और दूसरे में क्या करेंगे हम, दूसरे में हमने एक बल्ब लिया और बल्ब का एक सिरा एक टर्मिनल पे यहाँ लगाया हमने और दूसरा सिरा हमने इसके टर्मिनल से एक यहाँ लगा दिया और दूसरा सिरा यहाँ लगा दिया। अब ऐसे हमने दो ये हमने युक्तियाँ तैयार कर ली है। अब इनका क्या करना है, अब बल्ब के साथ तारों को जोड़ने के लिए आप विद्युत रोधी टेप, एक टेप होती है जो रबर की तरह लगती है और ये बिजली के मिस्त्रियों के पास या बिजली की दुकान पर मिल जाती है, तो इसका आप उपयोग कर सकते हैं और सेल के लिए रबर बैंड या टेप का उपयोग कर सकते हैं, धागा भी बांध सकते हैं। कुल मिलाकर हमें इस प्रकार से धागे को, रबर को या टेप को लगाना है कि वो तार वहाँ से हटे नहीं, वहाँ पे लगा हुआ रहे। अब बल्ब और विद्युत सेल को अलग-अलग छह भिन्न-भिन्न ढंगों से जोड़ेंगे। अब किस प्रकार से जोड़ेंगे? चित्र 12.5 ए से 12.5 एफ तक। अब प्रत्येक अवस्था में देखेंगे बल्ब जलता है या नहीं। दीप्त का मतलब होता है उसमें से रोशनी निकलती है नहीं। अब उसमें हाँ ना में अपने देखना है। देखिए अब ये इसकी पहली कंडीशन है। हम दो दो चित्र इसमें दिखाई दे रहे हैं, दो दो कंडीशन की हम बात कर लेंगे। देखिए ये पहली कंडीशन है और ये बल्ब का जो एक टर्मिनल था वो सेल के एक टर्मिनल से जोड़ दिया और दूसरे को दूसरे से जोड़ दिया। अब क्या है, विद्युत का परिपथ पूरा हो गया। विद्युत की धारा हमेशा धनात्मक से ऋणात्मक की ओर चलती है। अब ये इसका धनात्मक सिरा है, अब विद्युत की धारा यहाँ से चलेगी, ये धनात्मक सिरा है और ये ऋणात्मक सिरा। अब यहाँ से धारा चली और चलकर ये यहाँ इस ये जो बल्ब का टर्मिनल है यहाँ तक आ गई और यहाँ अंदर ये इस जो फिलामेंट है उस फिलामेंट में से होती हुई और ये दूसरा फिलामेंट में से निकल के दूसरे इस धातु के तार में से निकल कर यहाँ नीचे आधार में पहुँच जाएगी और यहाँ से आने के बाद में ये माइनस जो इसका ऋणात्मक सिरा है सेल का वहाँ तक पहुँच गई। अब ऐसा करने से विद्युत का ये परिपथ है वो पूरा हो गया और जब विद्युत का परिपथ पूरा हो जाता है तो सेल दीप्त हो जाता है, ये जो बल्ब है वो जल जाता है, यानी बल्ब दीप्त हो जाता है। तो इस स्थिति में लिखेंगे हम कि यह दीप्त होगा, यानी हाँ। अब ये दूसरा सिरा है, अब दूसरा चित्र है बी, इसमें देखिए क्या होता है। वही बात है, ये सेल का धनात्मक सिरा है और इसको हमने जोड़ दिया। अब उसी प्रकार से धारा चली यहाँ से, ये प्लस है, यहाँ से धारा चली और यहाँ आके ये यहाँ एक इस टर्मिनल में आ गई, फिर फिलामेंट में आ गई और फिलामेंट से ये बाहर निकल गई। अब यहाँ धारा में बीच में कट लग गया, अवरोध हो गया। अब यहाँ क्या है, अवरोध हो गया, बीच में ये कहीं से जुड़ाव नहीं है। अब जुड़ाव नहीं है तो फिर ये धारा यहाँ से चलकर यहाँ पर रुक गई। अब आगे ये धारा जा नहीं रही है, यहाँ जा नहीं रही है तो ये फिर इसका परिपथ पूरा नहीं होता, तो इस स्थिति में बल्ब नहीं जलेगा। तो यहाँ क्या है, ना हो जाएगी। यहाँ तो हाँ होगी, बल्ब जल गया क्योंकि परिपथ पूरा हो गया, और यहाँ बल्ब नहीं जला इसलिए यहाँ पर ये परिपथ पूरा नहीं हुआ, इसलिए बल्ब जला नहीं। अब हम इसकी और स्थिति की ओर जाते हैं। देखिए ये इसकी तीसरी स्थिति है। अब इसमें भी वही बात है। अब यहाँ से धारा का प्रवाह हुआ धनात्मक सिरे से, प्रवाह होते ही यहाँ पर इसमें कट लग गया। अब धारा यहाँ पे गई नहीं आगे, अब आगे गई नहीं तो फिर ये यहाँ पर यहाँ तक पहुँच गई, लेकिन यहाँ ये परिपथ पूरा नहीं हुआ इसका, यहाँ बीच में कट लग गया। ये परिपथ पूरा नहीं हुआ तो परिपथ पूरा नहीं होने के कारण से यहाँ भी बल्ब नहीं जलेगा, यहाँ भी ना होगी। अब हम और स्थिति में देखते हैं, औरों में क्या स्थिति है। देखिए ये चौथी स्थिति हमारे सामने आ रही है। इस चौथी स्थिति में क्या है, देखिए ये धनात्मक सिरे से विद्युत की धारा प्रवाहित होनी प्रारंभ हुई। अब ये प्रवाहित यहाँ हो रही है, आगे ये कहीं जा ही नहीं रही है, यहीं इसमें कट लग गया। अब नीचे क्या हो रहा है कि ये जो इसका सेल का जो ऋणात्मक सिरा है, ये इस ऋणात्मक सिरे से धारा यहाँ इस सेल के इसके बल्ब के एक टर्मिनल में आ गई है और दूसरे टर्मिनल में से निकल के और वापस ऋणात्मक सिरे में फिर मिल गई। तो यहाँ परिपथ पूरा नहीं हुआ और यहाँ भी बल्ब नहीं जलेगा। अब देखिए जो ई स्थिति है उसमें क्या हो रहा है, इसमें धनात्मक सिरे से विद्युत निकली, यहाँ से धारा का प्रवाह प्रारंभ हुआ और प्रारंभ होके यहाँ इस टर्मिनल तक पहुँच गई बल्ब के, और फिर इस फिलामेंट में से होते हुए और नीचे दूसरे टर्मिनल से धारा निकलेगी और वापस फिर इसी धनात्मक सिरे में मिल गई, जबकि इसको मिलना था यहाँ ऋणात्मक सिरे में। तो ये भी विद्युत का परिपथ पूरा नहीं हुआ क्योंकि ऋणात्मक सिरा तो खाली पड़ा है, यहाँ कोई परिपथ जुड़ा ही नहीं है, इसलिए ऐसी स्थिति में भी बल्ब नहीं जलेगा। अब एक स्थिति और देख लेते हैं कि इसमें क्या होता है, ये स्थिति देखते हैं। चलिए इसमें क्या है, ये धनात्मक सिरा, ये ऋणात्मक सिरा है। धनात्मक सिरे से विद्युत का प्रवाह प्रारंभ हुआ, विद्युत की धारा यहाँ से प्रवाहित हुई और यहाँ से होती हुई, यहाँ से होती हुई यह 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 यहाँ पे पहुँच गई नीचे, इस सेल के, इस बल्ब के एक टर्मिनल में ये पहुँच गई और इस टर्मिनल से पहुँचने के बाद में यह फिलामेंट में से होती हुई इस टर्मिनल से निकली और यहाँ से निकल के, यहाँ से निकल के फिर ये, ये देखिए, ये यहाँ पे ऋणात्मक जो इसका टर्मिनल है वहाँ तक पहुँच गई और ये विद्युत का परिपथ हो गया पूरा। ये विद्युत का परिपथ पूरा हो गया और पूरा होते ही बल्ब दीप्त हो गया, जल गया। तो कहने का तात्पर्य यह है, इन छह के जो छह स्थितियाँ थी उसमें जहाँ जहाँ विद्युत का परिपथ पूरा हुआ वहाँ पे हमारा बल्ब जल गया या दीप्त हो गया।
चलिए अब हम विषय को आगे बढ़ाते हैं। अब ये जितने भी हमने ये परिपथ देखे हैं, ये 12.5 के ए से लेके एफ तक के थे और इसके बाद में एक 12.6 का परिपथ इसमें और है। देखिए अब ये 12.6 का जो परिपथ है, पहले इसकी बात कर लेते हैं, उसके बाद में हम इसको पढ़ लेंगे आगे। 12.6 का परिपथ आप और देखिए, थोड़ा सा इसको बड़ा कर लेते हैं, आपको आसानी से बात अच्छी तरह से समझ में आ जाएगी। देखिए हमने जो भी बात की थी धारा के बहने की दिशा, देखिए ये इसका धनात्मक सिरा है टोपी वाला, और ये जो नीचे पेंदिया है वो ये ऋणात्मक सिरा है। अब धनात्मक सिरे से ये तीर की दिशा दिखा रही है, इस दिशा से धारा बहती है और यहाँ से धारा बह के इस टर्मिनल में धारा आ गई, फिर फिलामेंट में होती हुई नीचे से दूसरे टर्मिनल से धारा बहने लग गई और मिलकर यहाँ ऋणात्मक सिरे में पहुँच गई। इस प्रकार से जब एक ये पूरा चक्र हो जाता है तो परिपथ पूरा हो जाता है। और आपको ध्यान रखना है धारा हमेशा धनात्मक सिरे से प्रवाहित होकर ऋणात्मक सिरे की ओर पहुंचती है। अब देखिए, अब यहाँ ये घर में तैयार की गई एक टॉर्च है और इसमें नीचे ये जो तार है वो इसके ऋणात्मक सिरे को जोड़ के और एक इसके बाहरी टर्मिनल पे जोड़ दिया। अब जैसे ही हम इस बल्ब को हाथ से पकड़कर, इस बल्ब को हाथ से पकड़कर हम थोड़ा सा इसको नीचे लाना पड़ेगा टॉर्च को, जैसे ही इस बल्ब को हाथ से पकड़कर हम नीचे इस धनात्मक सिरे से टच कर देंगे, इतने में ये जलने लग जाएगा। और जैसे ही हम इसको यहाँ से हटा देंगे, यहाँ से जैसे ही हम इसको हटाएंगे तो ये बल्ब वापस बंद हो जाएगा। तो हमारा ये घर में तैयार की हुई टॉर्च के समान हो जाएगा। जैसे इसको हम टच करेंगे ये जलेगा बल्ब, और इसको दूर कर देंगे तो ये नहीं जलेगा। अब हम पीछे जो बात पढ़ रहे थे अब हम वहाँ चलते हैं। तो ये जो 12.5 चित्र में ए से लेकर एफ तक हमने विभिन्न जो दो टर्मिनल थे वो जोड़े गए थे, इस प्रकार की व्यवस्था विद्युत परिपथ का एक उदाहरण है। अब विद्युत परिपथ विद्युत सेल के दो टर्मिनलों के बीच विद्युत प्रवाह यानी विद्युत धारा के संपूर्ण पथ को दर्शाता है और बल्ब केवल तभी दीप्त होता है या तभी जलता है जब परिपथ में विद्युत धारा प्रवाहित होती है। और किसी विद्युत परिपथ में चित्र 12.6 जो हमने अभी देखा था, इसके अनुसार विद्युत धारा की दिशा विद्युत सेल के धनात्मक टर्मिनल से ऋणात्मक टर्मिनल की ओर होती है और जब बल्ब के टर्मिनलों को तार के द्वारा विद्युत सेल के टर्मिनलों से जोड़ा जाता है तो बल्ब के तंतु से होकर विद्युत धारा प्रवाहित होती है और यह बल्ब को दीप्तिमान यानी जला देती है। कभी-कभी विद्युत बल्ब विद्युत सेल से जुड़े होने पर भी दीप्त नहीं होता है। देखिए क्या काम की बात आपकी आ रही है। कभी-कभी क्या होता है, विद्युत बल्ब विद्युत सेल से अच्छी तरह से जुड़ा हुआ है, परिपथ भी पूरा हो रहा है, फिर भी बल्ब जलता नहीं है, दीप्त नहीं होता है। ऐसा बल्ब के फ्यूज होने के कारण हो सकता है। फ्यूज बल्ब को आप ध्यानपूर्वक देखेंगे तो आपको पता लगेगा कि इसका तंतु जो फिलामेंट है वो पूरा है या बीच में टूट गया है। तो जिस बल्ब का जो फिलामेंट है, तंतु है, बीच में से क्रैक हो जाता है, टूट जाता है, उस बल्ब को कहते हैं कि बल्ब फ्यूज हो गया है। और विद्युत बल्ब कई कारणों से फ्यूज हो सकता है। इसमें एक कारण है कि बल्ब के तंतु का खंडित होना, टूटना। बल्ब का तंतु खंडित होने के कारण विद्युत सेल के टर्मिनलों के बीच विद्युत धारा का परिपथ टूट जाता है, इसलिए फ्यूज बल्ब के तंतु से विद्युत धारा प्रवाहित न होने के कारण वह जलता नहीं है। अब, अब हमें पता लग गया है कि विद्युत सेल का उपयोग करके हम बल्ब को कैसे जला सकते हैं। तो आप अपने लिए एक टार्च बनाना पसंद करेंगे? बिल्कुल, आपको बहुत आनंद आएगा इस प्रकार की टार्च बनाने में। अब एक प्रैक्टिकल है, एक टार्च बल्ब और एक तार का टुकड़ा। इस, इस चित्र के अनुसार से हम इसको जोड़ लेते हैं। और हमने इसकी बात की थी कि जैसे ही हम इसको धनात्मक सिरे से बल्ब के नीचे का टर्मिनल टच करेंगे, छुएंगे, तो यह हमारा बल्ब जलने लगेगा और हमारी टार्च इस प्रकार से तैयार हो जाएगी। अब देखिए, ये पहली के पास बल्ब और सेल जोड़ने की दूसरी व्यवस्था है। अब ये कह रही है कि इस व्यवस्था में भी बल्ब जलेगा क्या? हाँ, इस व्यवस्था में भी बल्ब जलेगा, क्योंकि बल्ब को जलाने के लिए विद्युत का परिपथ पूरा होना चाहिए। तो आप इसमें जो ये इसका सिरा है इसको धनात्मक से जुड़ाएं या ऋणात्मक से जुड़ाएं, उसमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता, केवल ये परिपथ इसका पूरा होना चाहिए। अब इसमें आगे बढ़ाते हैं। देखिए विद्युत स्विच। अब आपने घर में जितने भी स्विच देखे कि प्रत्येक स्विच को आपने ऑन किया और ऑन करते ही बल्ब जल गया, जैसे ही आपने ऑफ किया बल्ब बंद हो गया। तो ये विद्युत स्विच क्या है?
स्विच क्या है कि जो परिपथ है उस परिपथ को जोड़ना और काटने का काम विद्युत स्विच का होता है। जैसे ही आप विद्युत को स्विच को ऑन करते हैं तो वह परिपथ को पूरा कर देता है, जोड़ देता है। जैसे ऑफ करते हैं तो वो परिपथ को काट देता है और जब परिपथ कटता है तो विद्युत की धारा बंद हो जाती है और बल्ब जल रहा है या पंखा चल रहा है वो बंद हो जाता है। और जैसे ही आप विद्युत के स्विच को ऑन करते हैं तो परिपथ जुड़ जाता है और परिपथ पूरा हो जाता है। तो स्विच यदि बल्ब का है तो बल्ब जलने लग जाएगा, पंखे का है तो पंखा चलने लग जाएगा या और कोई भी बिजली का उपकरण है वो उस समय चालू हो जाता है। अब यह जो विद्युत का स्विच है वो आप अपने आप भी बना सकते हैं। देखिए एक इसका प्रयोग है, आप दो ड्राइंग पिन, दो ड्राइंग पिन आप लेंगे, एक सुरक्षा पिन और एक सेफ्टी पिन के साथ में, और इसको आप थर्माकोल या लकड़ी के बोर्ड से एक विद्युत स्विच तैयार कर सकते हैं। सुरक्षा पिन की रिंग में एक ड्राइंग पिन लगाकर इसे थर्माकोल शीट पर गाड़ देंगे, जैसा चित्र 12.8 में दिखाया गया है। और यह सुनिश्चित कीजिए कि सुरक्षा पिन आसानी से घूम सके। अब देखिए थोड़ा सा इसको हम बड़ा कर लेते हैं आपके लिए, आपको सुविधा हो जाएगी और आपको समझ में आ जाएगा किस प्रकार से स्विच को तैयार किया जाता है। देखिए यह एक थर्माकोल की शीट है। इस थर्माकोल शीट पे आपने एक तो ये है, यहाँ ड्राइंग पिन लगा दी, एक दूसरी ड्राइंग पिन लगा दी। अब इस ड्राइंग पिन के साथ में आपने एक सेफ्टी पिन जोड़ी हुई है, ये सेफ्टी पिन जोड़ी हुई है, इसके साथ ये तार जुड़ा हुआ है, इसके साथ ये तार जुड़ा हुआ है। अब जैसे ही आप इस सेफ्टी पिन को यहाँ इससे टच कर दोगे, टच करते ही क्या है, ये विद्युत परिपथ पूरा हो जाएगा, यानी ये बीच में इसका कनेक्शन हो जाएगा। और जैसे ही कनेक्शन हो जाएगा तो फिर इस स्विच को ऑन मानेंगे हम, और जैसे ही आप इसको यहाँ से हटा देंगे तो ये इस प्रकार की स्थिति आ जाएगी और ये स्विच यहाँ से कनेक्शन इसका कट हो जाएगा। देखिए तो ये इस प्रकार से आप बनाकर इसके स्विच को तैयार कर सकते हैं। और ये ऑन की स्थिति में स्विच की ऐसी स्थिति आ जाएगी, ये जुड़ जाएगा आपस में, और ऑफ की स्थिति में इस प्रकार की स्थिति आ जाएगी। अब इसमें देखिए ये कैसे काम करेगा। अब देखिए आप, ये जो हमने यहाँ परिपथ तैयार कर रखा है कि यह इस सेल का ये धनात्मक सिरा है, यहाँ इसको हम तैयार करते हैं, ये इसका धनात्मक सिरा है इस धनात्मक सिरे और ये ऋणात्मक सिरा है। अब यहाँ से विद्युत का प्रवाह प्रारंभ हुआ और प्रारंभ होके यहाँ तक आ गया। अब यहाँ तक विद्युत की प्रवाह हमारा आ चुका है और दूसरी तरफ ये यहाँ इससे मिलने के लिए तैयार है, लेकिन ये बीच में स्विच को हमने ऑफ कर रखा है। अब जैसे ही हम सेफ्टी पिन को इससे टच कर देंगे, जैसे हमने टच किया ये विद्युत का प्रवाह पूरा हो गया और विद्युत यहाँ से जाके यहाँ इस बल्ब के फिलामेंट में से होती हुई इसमें ऋणात्मक सिरे में चली जाएगी और जैसे ही यहाँ ऋणात्मक सिरे तक विद्युत की धारा पहुँचेगी हमारा बल्ब यहाँ पे जलने लग जाएगा। और जैसे ही हमने फिर यहाँ से इस स्विच के माध्यम से सेफ्टी पिन को हम अलग करेंगे, हमने इसको यहाँ से हटा देंगे, तो जैसे इसका कनेक्शन कट जाएगा, यहाँ से इसका संबंध विच्छेद हो जाएगा, तो ये यहाँ से धारा बहनी बंद हो जाएगी और हमारा बल्ब भी बंद हो जाएगा, बल्ब जलना बंद हो जाएगा। तो इस प्रकार से ये स्विच की ऑन ऑफ की स्थिति है। स्विच ऑन की स्थिति में ये जुड़े हुए रहते हैं और स्विच यदि ऑफ की स्थिति में तो इस प्रकार से ये जुड़े हुए नहीं रहते। अब इसमें हम आगे बढ़ाते हैं। अब है विद्युत चालक और विद्युत रोधक। विद्युत चालक किसे कहते हैं और विद्युत रोधक किसे कहते हैं? जिसमें से विद्युत धारा बहती है उसको तो कहें विद्युत चालक, और जिसमें से नहीं बहती उसको कहेंगे विद्युत रोधक। अब देखिए ये एक टार्च का आंतरिक भाग का चित्र बना हुआ है। ये टार्च जो आपके पास घरों में टार्च होती है उसका ये आंतरिक भाग होता है। इसमें नीचे इस प्रकार से यहाँ एक स्प्रिंग लगा रहता है। स्प्रिंग के साथ में ये सेल का माइनस सिरा है, फिर ये प्लस, फिर प्लस के साथ माइनस, और यहाँ ये बल्ब का नीचे वाला टर्मिनल, ये और जो यहाँ दूसरा टर्मिनल है ये यहाँ से निकल कर और यहाँ एक स्लाइड स्विच लगा रहता है, जो हमने अभी स्विच तैयार किया था। तो यहाँ ये स्लाइड स्विच लगा रहता है और जैसे ही हम इसको आगे खिसकाते हैं तो ये ऑन हो जाता है, और जैसे ही ऑन होगा बल्ब हमारा जलने लग जाता है। फिर जैसे ही इसको पीछे करेंगे ये ऑफ हो जाएगा, ऑफ होते ही ये इसका परिपथ बीच में से कट हो जाएगा और बल्ब हमारा बंद हो जाता है। तो ये टॉर्च की एक इस प्रकार की स्थिति थी। अब हमें जांच करना है कि विद्युत चालक और विद्युत रोधी, हम इसके लिए एक प्रयोग कर सकते हैं। हम निम्न प्रकार से एक विद्युत परिपथ से स्विच को हम अलग कर देंगे। हम ऐसा परिपथ बनाएंगे और इसके स्विच को हमने यहाँ से अलग कर दिया। यहाँ स्विच था, इसको हमने अलग कर दिया। अब ये जो दो सिरे हैं तार के, यहाँ हमें जिस वस्तु की भी जांच करनी है उसको लाकर उसके दोनों तरफ हम तार को छुएंगे।
मान लीजिए ये यहाँ पे चाबी हम लेके आए, अब चाबी का एक सिरा यहाँ लगा दिया, दूसरा सिरा यहाँ लगा दिया। अब जैसे ही बल्ब जलेगा तो इसका मतलब वो वस्तु है वो विद्युत की चालक है, और नहीं जलेगा तो फिर वो विद्युत की चालक नहीं है। तो अब विभिन्न चीज़ें लाकर हम इसकी जांच कर सकते हैं, कोई भी उपकरण किसी भी वस्तु की कि वो विद्युत की चालक है या नहीं है, उसको हम लाकर यहाँ बीच में लगा देंगे। अगर बल्ब जलेगा तो विद्युत की चालक है और नहीं जलेगा तो उसको विद्युत रोधी कहेंगे। अब हम उसमें संपर्क, इसमें हम चेक करेंगे, जैसे जांच करने के लिए हम विभिन्न पदार्थों का उपयोग करेंगे, जैसे सिक्के हैं, कार्क है, रबड़, कांच, चाबियाँ, पिन, प्लास्टिक का स्केल, लकड़ी का गुटका, एल्यूमिनियम की पत्ती, मोमबत्ती, सिलाई मशीन की सुई, थर्माकोल, कागज़, पेंसिल की लीड आदि हम इकट्ठा करेंगे और सबको तारों के स्वतंत्र सिरों को प्रत्येक नमूने से बारी बारी स्पर्श करेंगे और फिर देखेंगे बल्ब जलता है या नहीं जलता है। और जब हम चेक करेंगे फिर हम एक इसकी सारणी बनाएंगे और इस प्रकार से उस सारणी को हमें पूरा करना पड़ेगा। देखिए अब उपयोग की गई वस्तु जैसे चाबी बनी हुई धातु की है तो बल्ब जलेगा या नहीं जलेगा? जलेगा, हाँ। रबड़ या इरेजर बना हुआ किसका है? रबड़ का। बल्ब जलेगा? नहीं जलेगा। स्केल प्लास्टिक का है, बल्ब यहाँ भी नहीं जलेगा। माचिस की तिल लकड़ी की है, यहाँ भी बल्ब नहीं जलेगा। कांच की चूड़ी कांच की, यहाँ भी बल्ब नहीं जलेगा। अब लोहे की कील धातु की है तो यहाँ बल्ब जलेगा, यहाँ हाँ हो जाएगा। तो इसका मतलब धातु की जो कील है लोहे की वो विद्युत की चालक होती है। कांच की चूड़ी यह विद्युत रोधी होती है, माचिस की तीली विद्युत रोधी है, प्लास्टिक का स्केल है वह भी विद्युत रोधी है, रबड़ भी विद्युत रोधी होता है और जो धातु की चाबी है वो विद्युत की चालक होती है। ऐसे हम जो हमने भी उपकरण तैयार किया था उसमें हम इस प्रकार से तैयार कर सकते हैं। अब आपको पता लग गया ना कि जो पदार्थ विद्युत धारा का प्रवाह होने देते हैं उससे विद्युत का चालक कहते हैं, और जो विद्युत रोधक वो होता है जो अपने अंदर से विद्युत धारा को प्रवाहित नहीं होने देते। अब सारणी की सहायता से अभी हमने इसमें नाम इसमें देखे थे कि कौन-कौन से चालक है और कौन-कौन से चालक नहीं है। अब हमें पता लग गया ना कि जितनी भी धातुएं हैं वो धातुएं विद्युत की चालक होती है, इसीलिए तो फिर तांबा, एल्यूमिनियम और अन्य वस्तुओं के लिए इसके विद्युत के तार बनाए जाते हैं। अब जो हमने पहले जो प्रयोग किया था उसको हम याद करते हैं कि जो दो ड्राइंग पिन थर्माकोल शीट से जुड़े हुए नहीं थे, परंतु आप जानते हैं कि थर्माकोल एक विद्युत का रोधक है और रिक्त स्थान में जब वायु होती है तब क्या होता है, चूंकि स्विच के दो ड्राइंग पिन के बीच में जब केवल वायु ही थी तो भी बल्ब नहीं जला था। इसका तात्पर्य है कि वायु भी विद्युत की रोधक होती है।
अब विद्युत चालक और विद्युत रोधक हमारे लिए समान रूप से महत्वपूर्ण है। जैसे स्विच, विद्युत प्लग, साकेट, ये सुचालक पदार्थों से बनाए जाते हैं और दूसरी ओर विद्युत के तार, प्लग के ऊपर के भाग, स्विच और विद्युत उपकरणों के अन्य भाग जिन्हें हम, जिन्हें लोग स्पर्श कर सकते हैं, जिनको छूते हैं, उन सबको बनाने के लिए रबड़ और प्लास्टिक का उपयोग करते हैं। अब एक बात आपको विशेष रूप से ध्यान रखने वाली है, थोड़ा सा इसको मैं बड़ा कर देता हूँ, ये बहुत ज़्यादा ध्यान रखने वाली बात है। ये क्या बात है कि हमारा शरीर विद्युत का बहुत अच्छा चालक होता है, अतः विद्युत उपकरणों का उपयोग करते समय हमें विशेष सावधानी रखनी चाहिए। हमारा शरीर चालक होता है, हमारे शरीर में से विद्युत की धारा बह जाती है, इसलिए हमें इसका ध्यान रखना चाहिए। अब इस पाठ के जो प्रश्न उत्तर है, पाठ्य पुस्तक के प्रश्न उत्तर है, इन पाठ्य पुस्तक के प्रश्न उत्तरों को हम प्रारंभ करते हैं। और प्रारंभ करने से पहले हम इसमें जो कुछ महत्वपूर्ण शब्द आए हैं उनकी भी बात कर लेते हैं। जैसे इसमें एक शब्द आया है बल्ब। पहले शब्द की बात करते हैं बल्ब की। तो बल्ब क्या होता है? एक गोलाकार कांच का बना खोखला गोला होता है जिसमें फिलामेंट या तंतु लगा होता है और इसमें विद्युत प्रवाहित करने पर प्रकाश उत्पन्न करता है, ये रोशनी होती है। और विद्युत चालक, विद्युत चालक वे पदार्थ होते हैं जिनमें से विद्युत धारा का प्रवाह हो जाता है। और तीसरा है विद्युत सेल। तो विद्युत सेल यह एक ऐसी युक्ति होती है या ऐसा उपकरण होता है जिसमें रासायनिक पदार्थ से हमें विद्युत प्राप्त होती है। फिर अगला है विद्युत परिपथ। तो विद्युत परिपथ विद्युत सेल के दोनों टर्मिनलों से विद्युत ऊर्जा खपत युक्ति यानी जहाँ बिजली खर्च होनी होती है वहाँ तक के संपर्क लाने वाला रास्ता है। और तंतु, तंतु कहते हैं विद्युत बल्ब के अंदर लगे हुए तार की पतली स्प्रिंग को कहते हैं जो विद्युत प्रवाहित करने पर चमकती है, तो इसको तंतु कहते हैं और फिलामेंट भी कह देते हैं। फिर है विद्युत रोधक। विद्युत रोधक का मतलब है ऐसे पदार्थ जिनसे होकर विद्युत धारा प्रवाहित नहीं हो सकती, वो विद्युत रोधक कहलाते हैं। अब आता है स्विच।
स्विच यह एक ऐसी सरल युक्ति है जो विद्युत धारा के प्रवाह को रोकने या प्रारंभ करने के लिए परिपथ को जोड़ता है तो काटता है। ऐसा एक ये ट्रिक है, युक्ति है कि हमें विद्युत की परिपथ को जोड़ना या काटना इसके काम आता है। फिर इसमें एक इसका शब्द और रह गया है, ये अंतिम टर्मिनल। तो सेल या किसी अन्य विद्युत युक्ति के दो स्वतंत्र छोर टर्मिनल कहलाते हैं। इसे धन और ऋण यानी प्लस और माइनस टर्मिनल इसको हम कहते हैं। तो ये इसके प्रमुख शब्दों की हमने बात की। अब इसके जो रिक्त स्थान हैं उन रिक्त स्थानों को हम देखते हैं। सबसे पहले रिक्त स्थानों की हम बात करते हैं। तो इसका पहला रिक्त स्थान है एक युक्ति जो परिपथ को तोड़ने के लिए उपयोग की जाती है वह क्या कहलाती है। तो हमने इसकी बात की थी पहले ही, उसको हम कहते हैं स्विच। परिपथ को तोड़ना है तो स्विच के माध्यम से हम तोड़ते हैं और स्विच के माध्यम से जोड़ सकते हैं। दूसरा है एक विद्युत सेल में टर्मिनल होते हैं तो उसमें दो टर्मिनल होते हैं, एक प्लस होता है एक माइनस होता है। अब प्रश्न नंबर दो है, निम्नलिखित कथनों पर सही या गलत का चिन्ह लगाइए। पहला है विद्युत धारा धातुओं से होकर प्रवाहित हो सकती है, तो यह हमारा है सही। दूसरा है विद्युत परिपथ बनाने के लिए धातु के तारों के स्थान पर जूट की डोरी प्रयुक्त की जा सकती है, ये बिल्कुल गलत है, जूट की डोरी प्रयुक्त नहीं हो सकती, ये गलत है। तीसरा है विद्युत धारा थर्माकोल की सीट से होकर प्रवाहित हो सकती है, यह भी गलत है, थर्माकोल की शीट से विद्युत की धारा प्रवाहित नहीं हो सकती। तो इसमें ये क है ये सत्य है और ये ख और ग ये दोनों कथन असत्य है। अब प्रश्न नंबर तीन, व्याख्या कीजिए कि चित्र 12.13 में दर्शाई गई व्यवस्था में बल्ब क्यों नहीं दीप्तिमान होता। व्यवस्था कौन सी है, इस व्यवस्था को देखते हैं हम, देखिए क्या इसमें किया गया है। अब ये व्यवस्था है, इसमें पूछा गया है कि बल्ब इसमें दीप्तिमान क्यों नहीं हुआ है। अब देखिए इसको हम देख लेते हैं। अब ये इसका है धनात्मक सिरा और ये है ऋणात्मक सिरा। अब देखिए यहाँ से विद्युत प्रारंभ हुई, प्रारंभ होकर यहाँ आ गई, ये पेचकस में यहाँ तक आ गई, यहाँ तक विद्युत पहुँच गई और यहाँ तक भी पहुँच जाएगी, ये लगभग यहाँ तक ये विद्युत पहुँच जाएगी। इसके बाद में ये आ गया प्लास्टिक का सिरा, और आप जानते हैं कि प्लास्टिक विद्युत का रोधी होता है। अब इस प्लास्टिक में से विद्युत नहीं जाएगी, अब यहाँ से विद्युत जाएगी नहीं तो फिर यहाँ विद्युत पहुँचेगी नहीं और ये परिपथ पूरा नहीं होगा, इसलिए ये बल्ब यहाँ पे जलेगा नहीं।
तो इसमें पूछा गया है कि इसमें ये बल्ब क्यों नहीं जला है, दीप्तिमान क्यों नहीं हुआ? क्योंकि जो पेचकस लगाया हुआ है उसका पीछे का भाग प्लास्टिक का है, इसलिए यहाँ पे विद्युत का परिपथ पूरा नहीं हुआ, तो फिर यहाँ ये जला नहीं है। अब चित्र बारह दशमलव एक चार में दर्शाए गए आरेख को पूरा कीजिए और बताइए कि बल्ब को दीप्तिमान करने के लिए तारों के स्वतंत्र सिरों को किस प्रकार जोड़ना चाहिए। चलिए इसको भी देख लेते हैं। अब इसमें तारों के सिरों को किस प्रकार से हमें जोड़ना है कि बल्ब चल उठे। अब देखिए, ये इसका ऋणात्मक सिरा है, ऋणात्मक सिरा यहाँ से, ये ऋणात्मक सिरा यहाँ से जुड़ गया है। अब हमें जो बल्ब है उसका दूसरा सिरा हमें जोड़ना है और ये हमारे पास दो तार है। अब हमें क्या करना पड़ेगा, ये जो तार है, ये तार इसको तो हमें जोड़ना पड़ेगा यहाँ इसके नीचे, और ये जो तार है इसको यहाँ से लाके हमें यहाँ जोड़ना पड़ेगा। ऐसे जोड़ेंगे तो फिर ये बल्ब जलने लग जाएगा, क्योंकि विद्युत का परिपथ है ऐसे पूरा हो जाएगा। अब इसमें और आगे का प्रश्न देखते हैं। विद्युत स्विच को उपयोग करने का क्या प्रयोजन है और कुछ विद्युत साधित्रों के नाम बताइए जिनमें स्विच उनके अंदर ही निर्मित होते हैं। चलिए इसको भी आपको हम बता देते हैं कि किस किस प्रकार से ये होगा। विद्युत स्विच एक सरल युक्ति होती है जो विद्युत धारा के प्रवाह को रोकने या प्रारंभ करने के लिए परिपथ को तोड़ता अथवा पूरा करता है। और कुछ विद्युत साधित्र जिनके स्विच उनके अंदर ही होते हैं उनके नाम है माइक्रोवेव ओवन, स्वचालित लोह इस्त्री या लोहे की press, patties maker, toaster, fridge आदि। अब प्रश्न नंबर देखते हैं हम छः। छठा प्रश्न है कि चित्र 12.14 में सुरक्षा पिन की जगह यदि रबड़ लगा दें तो क्या बल्ब दीप्तिमान होगा? 12.14। अब देखिए, अब इसमें ये कह रहे हैं कि बल्ब की जगह यदि रबड़ लगा देंगे तो क्या होगा? तो इसमें बल्ब की जगह यदि रबड़ लगा देंगे तो जो बल्ब है वो दीप्तिमान नहीं होगा क्योंकि रबड़ एक विद्युत रोधक वस्तु है। अब प्रश्न नंबर इसका सातवां, क्या चित्र 12.15 में दिखाए गए परिपथ में बल्ब दीप्तिमान होगा? देखते हैं क्या दिखा रखा है इसमें। इसमें भी बल्ब दीप्तिमान नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि इसमें बल्ब के एक टर्मिनल से ही सेल के दोनों टर्मिनल जुड़े हुए हैं, तो ये परिपथ पूरा नहीं होगा। देखिए यहाँ से ये ये धनात्मक सिरा, ये ऋणात्मक, यहाँ से ये धारा बही और यहाँ आ गई इस टर्मिनल में, और फिर ये एक ही टर्मिनल है और उसी से फिर धारा निकलकर यहाँ चलेगी। अब विद्युत का परिपथ तो पूरा हो गया, लेकिन इस परिपथ में ये फिलामेंट नहीं आया कहीं बीच में। जो ये सिरा था तंतु का, ये यहाँ विद्युत धारा प्रवाहित नहीं हुई, इसलिए ये बल्ब जलेगा नहीं। अब देखते हैं हम प्रश्न नंबर आठ, किसी वस्तु के साथ चालक परिचित्र का उपयोग करके यह देखा गया कि बल्ब दीप्तिमान होता है। क्या उस इस वस्तु का पदार्थ विद्युत चालक है अथवा विद्युत रोधक, व्याख्या कीजिए। तो वस्तु का पदार्थ विद्युत चालक है क्योंकि विद्युत धारा केवल विद्युत चालक में ही प्रवाहित हो सकती है, नहीं कि विद्युत रोधक पदार्थ से। बल्ब तभी दीप्तिमान होगा जब वह पदार्थ विद्युत का चालक है। अब नौवां प्रश्न है, आपके घर में स्विच की मरम्मत करते समय विद्युत का जो मिस्त्री होता है, मैकेनिक, वो रबड़ के दस्ताने क्यों पहनता है, व्याख्या कीजिए। इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये। इसका उत्तर होगा विद्युत का मिस्त्री रबड़ के दस्ताने इसलिए पहनते हैं क्योंकि रबड़ विद्युत की रोधक होती है और वे मिस्त्री को विद्युत का, विद्युत को छूने पर लगने वाले झटके से बचा लेती है, यानी उसको करंट नहीं आता, विद्युत का झटका नहीं लगता। अब इसका दूसरा प्रश्न है, विद्युत का जो मिस्त्री द्वारा उपयोग किए जाने वाले औजार जैसे पेचकस और प्लायर्स के हत्थों पर प्राय प्लास्टिक या रबड़ के आवरण चढ़े होते हैं, क्या आप इसका कारण समझा सकते हैं? बिल्कुल समझा सकते हैं। इसका उत्तर होगा रबड़ या प्लास्टिक दोनों ही विद्युत रोधक पदार्थ हैं और ये विद्युत झटकों से पकड़ने वाले को बचाते हैं, इसलिए पेचकस और प्लायर्स के हत्थों पर प्राय प्लास्टिक या रबड़ के आवरण चढ़े हुए होते हैं।
तो ये हमने इसके पाठ्य पुस्तक के जो प्रश्न थे उन प्रश्नों को हमने कर लिया और इससे पहले आपने इस पाठ को भी अच्छी प्रकार से समझा है। मैं उम्मीद करता हूँ कि ये आपको पाठ बहुत अच्छी तरह समझ में आया होगा। बहुत इंटरेस्टिंग पाठ है और फिर भी कोई बात आपके समझ में नहीं आई है तो कमेंट बॉक्स में आप निसंकोच अपनी बात को रखिए और मैं उस बात का उत्तर देने का पूरा पूरा प्रयास करूँगा। और एक बार फिर से इस शानदार पाठ को आप अच्छी तरह से समझिए, मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ। और मैं कोशिश करूँगा कि इसके question answer इसमें मौखिक रूप से तो मैंने आपको बता दिए थे बोल के सारे, फिर भी यदि संभव हुआ तो इसके साथ में एक मैं छोटा सा वीडियो या तो इसमें अटैच कर दूंगा, नहीं तो question answer का एक अलग से वीडियो इसमें एक और बना दूंगा। वैसे इसमें इंक्लूड है question answer. तो ठीक है, पाठ को अच्छी तरह समझिए और एक बात का विशेष ध्यान रखना है आपको, चैनल को आपने यदि सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.